हेलो और वेलकम स्टुडेंट दिस इज गोपीशन और वचिंग संभाव ओलाइन क्लासेज देखिए आज के वीडियो में हम बात करेंगे कल तक हमारा जो चैप्टर सरवांग समता का था दस्वा चैप्टर वो कलीर हो गया था जो अपकी बार के सेलेबस में है और आज हम हमा हमारा नया स्टैप्टर सुरू करने जा रहे हैं उसका नाम है समरूपता उसका नाम क्या है समरूपता जिसके बारे में थोड़ा सा बेसिक मैंने आपको सबसे पहले वीडियो में सरवांग समता और सरमरूपता में डिफ्रेंट में बताया था और कुछ बातें ऐस यह जो आज बता दी जाएगी, तो आप ये जरूर ध्यान रखना कि हमारी वीडियो को आप लाश्ट तक देखा करें, क्योंकि लाश्ट तक बहुत सारी इंपोर्टेंट बाते एक साथ बताई जाती है, इसलिए आप ध्यान रखना, अब देखिए, क्यूसर नंबर टू, सुरी, क्यूसर नंबर टू क्या, नेक्स्ट हमारा समरूपता, समरूपता, समरूपता क्या होता है, सम पलस रूप, इसमें थोड़ा सा आपको मैंने बताया था, जिसका केवल रूप सम्मान और समरूपा करते हैं, और समरूपता में दो बातों का आपको जान रखना, एक तो समरूपता की विशेषता है समरूपता की विशेषता क्या होगी अगर दो समरूप त्री बुझ हो समरूप त्री बुझों के संगत कौन बराबर होते हैं वे संगत बुझाएं समानुपाती होती है हम लिखेंगे समरूप त्री बुझों के संगत कौन बराबर वैं संगत बुजाएं समानुपाती होती है समरूप त्रिमुजू के संगत कौन बराबर वैं संगत बुजाएं समानुपाती होती है तो देखिए हमारे सरवांग समता जो पेसला हमने चेप्टर पड़ा था उसमें क्या था उसमें सरवांग समत्री बुजों में संगत कौन तो बराबरी थे ये तो इकलिटी उसमें भी थी बट उसमें ये नहीं थी उनमें संगत बुजाएं आपकी क्या थी बराबर थी बट इसारी सर्वांग्सम् आकरतियों उनको समरूप बोल सकते हैं क्योंकि सर्वांग सम आकरतियों में संगत बुजाएं क्या होती है बराबर होती है अगर संगत बुजाएं बराबर हुई तो उनका अनुपात रेशियो कितना हुआ एक अनुपात एक इसका मलब सारी सर्वांग सम आकरतिया क्या होती है समरूप आकरतिया होती है यसी बातों इसका मेंस क्या होता है कि यदि हमने दो ट्राइंगल लिए जैसे देखिए मैं दो ट्राइंगल ले लेता हूं एक ट्राइंगल मैंने ये ले लिया दूसरा ट्राइंगल मैंने ये ले लिया कि दो मेंने ट्राइंगल ली या इसे मैं बड़ाए चोटा भी ले सितने हम चलो यह ले लिए एक बार तो इस ट्राइंगल का नाम दे दिया हमने ABC और इस ट्राइंगल का नाम दे दिया PQR यह एक बार मैं इस ट्राइंगल थोड़ा से चोटा एलता हूं या बड़ा लेता हूं बस इतना एलिया तो देखिए इस ट्राइंगल का नाम दे दिया ABC और इस ट्राइंगल का नाम दे दिया PQR अब देखिए इन दोनों ट्राइंगल में हम क्या करेंगे एंगल इक्वल मिलेंगे कि संगत कौन क्या है बराबर है corresponding एंगल आर इक्वल देखिए इसका ये एंगल जगर इसमें 50 है तो इसमें भी इसका ये एंगल 50 है इसका ये 60 है सोरी एंगल की बात नहीं ये समरूपता हम SSS समरुपता बता रहें तो SSS समरुपता क्या हो जाएगी SSS समरुपता मतलब तीनू भुजाओं का अनुपात सम्मान होने की यह Sides are proportionally जैसे अगर इसकी ये side 6 cm है और इसकी ये side 3 cm है इसकी ये side मान लिया कि 5 cm है इसकी ये side 2.5 cm है इसकी ये side 4 cm है और इसकी ये side 2 cm है तो देखो इसमें A-B side और कौन side का P-Q side का ratio A-B side और P-Q side का क्या है ratio क्या है equal है और उसी परकार से BC side और आपके QR side और आपका SC side और PR side इनका ratio सब का ratio क्या आ रहा है 2 upon 1 आ रहा है देखाँ ना 6 upon 3 2 upon 1 5 upon 2.5 2.5 से 5 2 time तो 2 upon 1 4 upon 2 मतलब 2 upon 1 तो ये आपका ratio क्या equal अगर किसी दो triangle की संगत बुजाओं का अनुपात यदि तीनू संगत बुजाओं का अनुपात दूसरी किसी संगत त्री बुज के तीनू बुजाओं संगत बुजाओं के अनुपात के बराबर आ जए तो वह दोनों त्री बुज S, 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 similarity से क्या होते हैं संगत त्री बुज होते हैं ठीक है संगत बुजाओं का दूसरा हम गुंद्रम लेते हैं वो होता आपका S, A, S संगत S, A, S, संगत S, A, S, संगत S, A, S, संगत हमने दो ट्राइंगल लिए एक का नाम दे दिया ABC दूसरे का नाम दे दिया PQR अब की बार भी क्या है अब की बार क्या है S, S, मतलब दो बुजाओं का अनुपात क्या होना चीए एक त्री बुज की दो बुजे है दूसरे त्री बुज की संगत और उनके बीच का एंगल जैसे इसका ये एंगल 30 है तो इसका ये एंगल ही 30 होना चीए ज्यान रखना ऐसा तो इस परकार से आपके S, S, क्यूंकि 5.2.5 कितना हो गया क्यूंकि इसमें देखो क्या हो गया AB और PQ का रेशियो इक्वल है आपके BC और QR के रेशियो के इक्वल उतना ही ले लिया मैंने 2.1 है क्योंकि 5.2.5, 2.1 and 6.3, 2.1 सेम हो गया and बीच का एंगल इन दोनूं के angle B is equal to there का angle Q is equal to 30 degree so S, A, S अगर दो ट्राइंगल के दोनूं साइड, दो साइड का proportional ratio और उसके बाद में उनके बीच का एंगल equal हो तो S, A, S अमरूपता से क्या होते है समरूप और तीसरा नियम है आपका A, A, A समरूपता A, A, A समरूपता A, A मतलब एक ट्राइंगल के तीनूं angle जैसे इसी में लेता हूँ मैं जैसे इसका ये अगर 50 है ये 60 है और ये 70 है तो fix है इसमें भी ये 50 आगया यदि ये 60 आगया और ये 70 आगया तो दोनूं ट्राइंगल आपके angle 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 A is equal to angle P angle B is equal to Q and angled C equal to आपके angle R तो A, A, A समरूपता से दोनूं त्रीपुज क्या हो जाएंगे और हमें अगर समरूप त्रीपुज है थे उसके बाद में संगत बुजाओं का और लपा सममान और इसमें संगत कौन भी क्या होंगे बराबर होंगे इसी बातों का आपको द्यार करना है और Oopsun reagating, वहता है सब्सक्राइब्स इसमें बीचल से साथ है एक पचाइस है एक सोडस तो तरी कोंट कर तो प्राबर होते हैं तो फिक्स है कि तीस राकून स्वैत ही क्या होगा बराबर होगा तो देखिए आपके यह आपके समरूपता के चार गुनद्रमों का पता रखना है एक तो SSS समरूपता वो क्या है किसी एक त्री बुज की तीनु बुजाएं किसी दूसरे त्री बुज की तीनु संगत बुजाओं के अनुपात के बराबर हो तो दोनु त्री बुज एस समर्वुपता से क्या होते है? समर्वुपता है और similarity का तीसरा जो गुर्णद्रम है वो है आपका AAiev मतलब कौन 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 समर्वुपता है इसका मतलब क्या होता है? कि एक त्री पुज के तीनू कौन किसी दूसे त्री पुज के क्या मिलते हैं, वे बराबर मिलते है, तो यह होगी समरूपता के चार गुन द्रम, बस ये ठिक्ष्ट जयान दिमाग में रखना है, कि कोन से ट्राइंगल में हमें कोन सी सिमिलरट्री लगा नी है, इनका जयान रखना है, इसी परकार से, इस नाम से आगे की बात करते हैं जैसे अब इसके अंदर हम आगे की बात करते हैं तो आगे की बात में क्या होगा कि जैसे 11.1 आपके देर की उसमें कुछ नहीं है यही देर के कि आपके पता है कि सभी वर्त आपस में क्या होते हैं समरूप होते हैं कि रूप उनका सेम होता है सभी वर जाके वर्थ क्या होते हैं सर्वांग सम्होते हैं सम्मान बुजा के वर्ग क्या होते हैं सर्वांग सम्होते हैं बट सभी वर्थ ले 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 तो वह सम्रूप है कितने भी वर्थ ले लो आप सम्रूप मिलेंगे और सभी वर्ग कितने भी वर्ग ले लो आप वह क्या मिलेंगे आपस में समरूप तो होंगे ही और उसी परकार से सभी संभाव त्री बुज़, सम्मान बुजाओं के त्री बुज, आपस में क्या होंगे, समरूप होंगे, क्योंकि उनकी बुजाओं का रेशियो अपने आप इक्वल हो जाएगा, और उसी के बाद भी बोल रहे हैं कि एक संगत कौन बराबर होंगे, और संगत बुजाओं क्या होगी, समान उपाती होगी, तो वे दोनु आपके जो है, वो बहु बुज क्या होंगे, समरूप होंगे, और उसके बाद में, उसने कुछ एक क्यूसन में क्या दे रखा है, यही समरूपता कि आपको दो विसेस्ताइ हैं, और एक में बोल रहा कि समरूप आकरतियां बनाएए, तो समरूप आकरतियां हम बनाए सकते हैं, तो 11.1 में वैसा कुछ खास नहीं है, अब 11.2 पे आते हैं, 11.2 से पेले हमारी एक इंपोर्टेंट थोरम है, तीन या चार थोरम है ऐसी, तो देखे सबसे इंपोर्टें थेल्स पर्मे का यूज करते हैं, सबसे इंपोर्टेंट पर्मे है, पर्मे 11.1, प्रसनावली 11 का सबसे पहले ही इंपोर्टेंट पर्मे आ गया वही, 11.1 थेलस थोरम, थेलस पर्मे, या बेसिक प्रपोर्शनली थोरम, BPT मतलब आधार्बू समानुपातिकता पर्मे, तो आधारबूत समानुपाती पर्मिय प्यशिक प्रोपॉस्नली थोरम अब देखिए यह ठेल से पर्मिय है क्या कि किसी त्रीबुज की यदी किसी त्रीबुज की एक बुजा के समानतर यदी कोई रेका कीची जाए देखो इसको मैं लिखता हूं त्रीबुज की एक बुजा के समानतर कोई रेका कीची जाए कोई रेका खीची जाए तो वह रेका तो वह रेका सेंस दोनों बुजाओं को त्रीबुज की सेंस दोनों बुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है तो यह आपको बात याद रगनी है भई अब इसको हम प्रू कर रहे हैं तो देखिए थेलर्स थोर्म बड़ी इंट्रेस्टिंग थोर्म है हम इसको प्रू कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम इसकी आकरती लेते हैं तो देखिए हम इसकी आकरती लेते हैं जब आकरती में कैले ना है यदि किसी तुह कर भूरा तो हम लिखी उठाते हैं सब औरी patैली लोता है यह तो आप सब को पता है है वी तो यह मैंने आकरती में एक प्रॉज उठा लिया लो साब अब क्या बोला त्री बुज की एक बुजा के समानतर तो त्री बुज की एक बुजा के समानतर मतब त्री बुज की तीन बुजा है होगी A, B और C इसकी एक बुजा के समानतर एक रेका कीजनी है इस त्री बुज की एक बुजा के तो मैं 20 C बुजा के समांतर रेका खिछना हूं यह से, त्री बुज की एक बुजा के समांतर हलाँ इसको काडते हूं हम आगे भी खिछ सकते हैं, देखिए इसको थोड़ी सी म्हें आगे किछ देता हूं, किसी त्रीबुज की एक बुजा के समानतर खिची गई रेखा त्रीबुज की सेंस दोनों बुजाओं सेंस दो बुजाओं कौन से बच्ची A, B और A, C इसको सम्मान अनुपात में हमने मान लिया कि यह समानतर खिची गई रेखा इसको त्रीबुज की AB बुजा और AC बुजा को D और E पर क्या करती है काटती है, परतिछेद करती है, इंटरसेक्ट करती है तो देखिए, हम इसमें, दिया है में क्या लेकिए हम इससे आ गए, दिया है हमें क्या दिया है हमें दिया है, त्रीबुज ABC में त्रीबुज ABC में DE समानतर है क्या, त्रीबुज ABC में DE parallel है, इसके BC के, त्रीबुज ABC में DE, BC के क्या समानतर है, तो हमें इसमें सिध क्या करना है, सिध करना है, तो देखिए, इसको हम उपर तक ले चलते हैं, आपकी नजरू के सामने लेके चलते हैं, तो देखिए, क्या है, सिध करना है, तो हमें सिध क्या करना है, वो देखिए, सिध करना है, यदि किसी त्रीबुज की एक बुजा के समानतर को इरेका कीची जाए, तो हम हो जाएं बच्ची AB और AC इसको क्या करेगी सम्मान अनुपात में विवाजित करेगी इट मिन्स AD अपॉन DB का रेशियो और आपका AE और EC का रेशियो क्या अनाची इक्वल अनाची AD अपॉन DB is equal to AE अपॉन EC यह अनाची यह हमें प्रूब करना है तो देखिए उससे आगे हम इसमें कर देते हैं रचना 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 करते हैं हम हमारी तरफ से यह ले लेता हूं और उसमें थोड़ा सा आपके यह color change कर देता है तो देखिए रचना में हम क्या करेंगे रचना में हम करेंगे एक तो D को C से मिलाएंगे यह साब D C को मिला दिया और B को E से मिलाएंगे इसी परकार से यह एक धम कूपशे नहीं आरी होई यह देखो इसके कोणे शिना आगया C D वे B E को मिलाया प्रचना का पहला काम तो यही होगा यह लिख देते हम रचना क्या करेंगे D C वे B E को मिलाया D C वे B E को मिलाया पहला काम तो हमारा यही है तथा अब दो काम मोर करेंगे परपेंडिकुलर डालेंगे मतलब लंब डालेंगे लंब कैसे डालेंगे वो देखिएगा आप आपके D से बुजा A C पर और E से बुजा A B पर हमें क्या करने है परपेंडिकुलर डालने है लंब डालने है तो देखें हमने सकार से डालेंगे यहां से यह इस बुजा पर परपेंडिकुलर कर दिया और यहां से इस बुजा परपेंड़िपर करने यह हम ने लंब डाल दिद्यान रखना कि यहां से यह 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 लम बतलब 90 दिश्वाई एक टिम की ओर रहेंगे यह ठीक है परपेंडिकुलर डाला तो इसको इसी सिंद्वना देता हूं कि हमाँ यह इसमें परपेंडिकुलर उसी प्रकार से यह परपेंडिकुलर डाल दिये हमने क्या किया कि इसे एप परपेंडिकुलर एबी पर और डी से डी जी परपेंडिकुलर एसी पर खीच दिये हमने लिकेत था इएप पूरी एबी पर और दूसरा डी जी पूरी एसी पर खीचे जोर से पकड़कर खीचे ध्यान रखना बई अब इंपोर्टेंट बाद स्टार्ट हो रही है उपती है इसको विशेश तोर से आपको ज्यान रखना है उपती में आपका क्लास नाइंद का पड़ेवे एक थोरम है पर्मे है वो आपके काम आएगा कौन कहता है क्लास नाइंद काम में नहीं आती बहुत ज्यादा काम आती देखिए क्या है पर्मे कि किसी उब्यनिष्ट आदार वे दो समानतर रेखाओं के मज्दे खीचे गे त्रीबुज सेतरफल में क्या होते है बराबर होते है या हम इसको ऐसे बोल देंगे कि उब्यनिष्ट आदार वे समानतर रेखाओं के मज्दे बने त्रीबुजों का सेतरफल क्या होता है बराबर होता है, हम लिखेंगे, उब्यानिस्ट, आधार, वै, दो, समांतर, रेखां, के, मद्धे, बने, त्रीबुज, सेतरफल में बराबर होते हैं, यह लिखें रखना भई, उब्यानिस्ट, आधार, वै, दो, समांतर, रेकां, के, मद्धे, बने, त्रीबु, सेतरफल में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो देखिए, ऐसा कौन से त्रीबु जे, वापस मैं बताता हूँ, आपको, आपको, देखना पड़ेगा गए उब्यनिष्ट आदार so D.E. और B.C. के मजदे इस्तित है और D.E. उबेनिष्ट आदार परिस्तित है तो हम लिख देंगे इसलिए area of D.E.B. is equal to area of D.E.C. ये बात लिखेंगे हम हम लिखेंगे इसलिए area मतलब से तरपल area of D.E.B. is equal to area of D.E.C. D.E. इसको दे देंगे समीकार नमबर एक की D.E. उबेनिष्ट आदार पर है और D.E. और B.C. समानतर रेखाऊंगे मजदे इस्तित है ये दोनों त्रीबुज तो इन दोनों त्रीबुज का सेतरपल क्या होगा बराबर होगा अब देखिए आगे अब आपको ज्यांद रखनी के इसको इकक्षे नमबर वन देके छोट दो ये समीकार नमबर एक अब देखिए हमें पता त्रीबुज का सेतरपल का शुत्र क्या होता है चुंकि त्रीबुज का सेतरपल त्री बुज का सेतरपल क्या होता है एक बटा दो इंटू आधार इंटू मुच्चाई को नहीं जानता है इस सुत्र को को नहीं जानता एक बटा दो इंटू आधार इंटू मुच्चाई वरग गई आगे बोल सकते हैं ये त्रीबुज के सेतरपल का सुक्तर होता है ये आप सब जानते हैं मैं भी जानता हूँ ये हो गया अब आपको इस डाइग्राम के according त्रीबुज का सेतरपल आपको ADE त्रीबुज का सेतरपल लेना है और इसके नीचे एक बार तो DEB करना है और इसके बार वापस ADE'S लेना है उसके नीचे एक बार DEC लेना है ADE का सेतरपल बटा DEB का सेतरपल और उसके बार में ADE का सेतरपल बटा DACC सेतरपल ये आपको रेश्य की प्रूब करणै पर मिए इसलिए निए निकालना है हम निकालेंगे area of ADE बटा Area of deb इसको देखना एक बार हम निकालेंगे अपो इसके लिए अब सो पतो टो इन्टो आदार उचाह करेंगे अब आधार औरुग्चाहे देखनी で DEE और DEEB के लिए देखो एक बार वापस KDEEA DEEB के लिए माघड़ाता हो आपको मैंने जब ये लिया लिया ये लिया तो अपको क्या करना है इस दोनुमें आधार लेनाय ये और अधार की धाना कि आप बोल दोगे की कि DEEB की हुँज्जाई ूब क्यूंकि ये ये कौन सा आपके है ये आपका अधी कौन त्रीबुजे इसलिए इसकी इस बुजा को बढ़ाने पर बार की और लंब होगा इसलिए उचाई बार की तरफ होगी तो A, D, E में आपके क्या हुआ आधार A, D और उचाई E, F आप तो कहें दोगे आधार A और उचाई E होगी बट हम A, D, E का और D, E, C का सेतरपल निकालेंगे उस समय हम आधार A, E लेंगे रूचाई D, G लेंगे और A, D, E, E, B का निकाल रहे हैं उस समय हम आधार A, D, E, B लेंगे रूचाई क्या लेंगे? E, F लेंगे और इसके लिए आधार D, B और उचाई E, F ये दोनubers बात परosit लीग दो आप, तोने प्रफास हैं E, D, E के लिए E, D, E, के लिए क्या लिए आपने? E, D, E, E, F E, D, E, F Ed B इंटू E, F और आपके D, E, B के लिए D, E, B के लिए क्या लिए आधार? D.E.B. के लिए देखो D.E.B. के लिए यह आधार लेंगे इस आधार परोचाई यह E.F. ही है क्योंकि इसकी भुजा को बढ़ाने पर आगे की तरफ पा रहा है तो D.B. इंटू E.F. D.B. इंटू E.F. यह ले लिए आमने D.B. इंटू E.F. तो देखिए D.E. अपॉन एरिया ओप ट्राइंगल D.E.B. इस इकोल टू आगया आपका A.D. अपॉन D.B. इसको एक क्यूक्शन नंबर आप सेकिंड के देना अब हम A.D. अपॉन D.E. भी निकाल दिए अब निकालेंगे A.D. अपॉन D.E.C. अब देखिए उसके बाद में तथा area of A.D.E. अपॉन area of triangle D.E.C. इसके लिए एक बटा दो इंटू आधार इसके लिए भी एक बटा दो इंटू आधार इंटू उंचाईए अब देखना है A.D.E. और D.E.C. के लिए आधार उंचाईए देखने है एक साथ है देख रहा हूं मैं जान रखना A.D.E. और D.E.C. A.D.E. और D.E.C. A.D.E. और D.E.C. A.D.E. और D.E.C. अब देखिए A.D.E. यह त्री बुज है इसका आधार अब की बाद आधार इंटू आपनेगा क्योंकि क्या लेना है A.E. इंटू D.E. A.D.E. के लिए आधार और यह उंचाई इसके लिए E.C. इंटू D.E. यह द्यान रखना है तो यह ले लिए आपने इसके लिए तो हो गया A.E. आधार और उंचाई क्या थी DG इसके लिए E C आधार और उचा Ayadhaar ती? DG तो देखिए हाप से हाप इसमें भी cancelled DG से DG इसमें भी cancelled और इसमें समीकरण एक का भी यूज कर लेना साथ साथ समीकरण एक से समीकरण एक में हमने इसा कया देखा ब vers total समीकरण एक में हमने देखा ता एरिया ओप DEC की जगे क्या लिख देंगे D E B समीकरण एक लिख दिया हमने D E B एक मिनट वापस सही लिख देता हूँ D E C की जगे लिख दिया D E B बराबर क्या बचा A E upon E C अब देखिए इसमें अब समीकरण 2 का उप्योक रूँगा यहीं पर समीकरण 2 से A D E बटा D E B की जगे हम क्या लिख सकते हैं A D E बटा D E B की जगे A D बटा D B लिख सकते हैं इनकी जगे क्या लिख देखिए A D बटा D B बराबर क्या बचा है A E upon E C और यही त्योरम हमें क्या करनी थी प्रू करनी थी इती शीडम बड़ी अच्छी और इंट्रेस्टिंग स्यांदार त्योरम थी भई जाना रहा इसका कोई दिक्कत नहीं आ रही एक बार देखो आप एक नजर वापस डाले ना अच्छे से मैं सुरू से बता रहा हूँ देखो बोड़ रहा था कि थेल स्थोरम या आधार्बू समानुपाति पर में यदि किसी त्रीबुज की एक बुजा के समानतर को इरेका कीची जाए तो इरेका ति अन्य दोनों बुजाओं को सेंस दोनों बुजाओं को समानुपात में विवाजित करती है अब देखिया आकर्थि इसकी हमने मना दिया त्री बुज और इसकी बुजा के समानुपात में विवाजित करेंगी इड्मिंस A D upon D B और A E upon E C क्या होगा equal होगा और इसमें हम रसना क्या कर देंगे D को C से मिला देंगे B को E से मिला देंगे और उसके बाद में क्या करेंगे इसके D से D G lump E C पर खिच देंगे E up lump A B खिच देंगे ये सारी बातें हमने लिख दी उसके बाद में उपती में सबसे पहले उब्यनिष्ट आदार वर दो समानतर एकाओं के मज्दे बने त्रीबूज सेतरपल में बराबर होते हैं तो देखिए D.E.B. और D.E.C. दोनु D.E. आदार पर है और D.E. और B.C. समानतर एकाओं के मज्दे है एरिया ओप A.D.E. बटा D.E.B. इसके लिए एक बटा 2 इंटू आदार इंटू उचाई A.D.E. और D.E.B. के लिए आदार ये लेंगे रूचाई E.F. लेंगे A.D.E. इंटू E.F. और इसके लिए D.B. इंटू E.F. क्योंकि D.B. आदार पर रूचाई E.F. ये आदार इसके लिए क्या लेंगे A.E. और उचाई D.G. इसके लिए आदार E.C. उचाई D.G. तो ये लिए लिए एक बटा 2 इंटू A.E. इंटू D.G. आपस इसटीच इसके ला सकते हैं तो ये था हमारा कौन सा पर में थैल्स पर में कौन सा पर में फैल्स पर में यादार बूज समानुपाती पर में बहुत इंपोर्टेंट था भई अब देखो इसकी कुछ आपको बाते में और बता देता हूँ यह तो आपके फिक्स होता है कि फुरू कर दिया हमने अब यहां साइड में लिक रहा हूँ देखिए इसका अगर DE समान्तर BC इस्त्री बुज में है DE समान्तर यदि BC इस्त्री बुज में है DE समान्तर है BC इस्त्री बुज में तो फिक्स है कि AD बटा DB और AE अपोन EC आ जाए तो देखो मैं शीली कुछ बाते बता रहा हूँ नहीं तो हम इसमें AD करके वैसे बता सकते इसी परकार रेशियो अगर इस पूरे AB का लेना चाहिए पूरी साइड लेना चाहिए और केवल उपर की साइड लेना चाहिए AB और AD का तो उसी परकार से आएगा AC और AE देखो जिस परकार से हम एक और से साइड लेते है व मर् पढ़े-ः अगर इसने स्ट इदर लेका एपन इसे अगर इसमें पूरा एवी एडी ले लिया तो ए मनें अगर इधर ले 5 ए नीजे का इस्से इपरकार सेयरीन है शूंतर है या इस परकार से हमें उनका रेश्यो चाहिए तो उस परकार से हम रेश्यो परते क्यूस्न में हम ले सकते हैं इस चीज का विष्थे स्तोर से जहार रहा हैं आपको इस चीज का विशेशतोर से ज्यान रखना ये था हमारा आदार्बू समानुपाती पर्मे या थैल्स पर्मे इस से आगे हम इसका नेक्स्ट इसका कन्वर्स थोरम पढ़ेंगे जो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे आदार्बू समानुपाती पर्मे का विलोन उसका आपको अच्छे से ध्यान रखना आज आपके जो थैल्स पर्मे और समरूपता से सम्मन्दित इसका बेसिक जो कड़ाया उसको कलियर क के से देखिए सब्सक्राइब करना और आपके इसका आपको चीए तो आपको अगया जाओगे तो आपको नोट्स भी अडेबल हो जाएंगे बस तन्निवान